आपका सवागत है हमारे YouTube चैनल Best पठाई में इस पार्ट में हम ग्लास टेंट चैटर 3 टू इस्टोरीज अबाउट फ्लाइंग पार्ट वन पढ़ेंगे इस चैटर में टू इस्टोरीज अबाउट फ्लाइंग में दो कहानिया हैं एक इस फ़स्ट प्लाइट जिसके राइटर है लियांग ओफ लिहर्टे एक दूसरा चैटर है सबसे पहले अब इस फ़स्ट प्लाइट चैटर के आरे में कुछ जानते हैं यह कहानी है एक सीगुल की यानि एक बच्छी की जो सामुद्र में रहता है तो वह पहारी पर ऐसे रहता है और एक दूसरी पहारी यह है इस पहारी में यह सीगूर रहता है, इसके दो भाई और एक बहन रहते हैं, उसके पैरेंट्स रहते हैं, तो यह काफी बड़ा हो चुका होता है, लेकिन यह ड़ता है अपनी पहरी उड़ान भरने से, यानि कि यह अपना नहीं चाहता है, इसको ड़ता है कहीं मैं और नहीं उड़ता इसके परेंट्स लोग काफी परिसान रहते हैं कि हमारा भी बच्चा कैसा उड़ेगा वो काफी स्ट्रेस रहते हैं फिर एक दिन क्या करते हैं कि यह इस पहारी पर रहता है इसको अकेले छोटी बागी सबी लोग दो भाई वहन और पैरेंट्स जो है इध रहता है और वह वापस आ जाता है यह उधरी देख रहा होता है कि हमारे पैरेंट्स क्या कर रहे हैं लेकिन वह लोग इसकी तरफ भ्ध्यान देते हैं और यह जो है कि बशेक्रेता है उप शोब्रेंट्स लेक्श कोदेख रहे होती है तो फिर यह 24 गंट बीच चुके थे यह काफी टायड लग रहा था ठक चुका था और यह कोई उड़ने की कोशिस भी नहीं कर रहा था तो इसकी माता सोची क्यों ना कुछ अलग राय किया जाए तो वह जो है यहां से यह बहुत जादे इसको भूंख लगी थी तो उसकी मा यहां से जो है एक मशली का तुकड़ा कि और यहां पर तका तक लाति यह जब वो इहां प्रिया यहां पर रहती है निया जो है कि अफो जो अधर बहुत था करने मतलब होाइं दो हो आ है। पहारी के नीचे दीरा जा रहा है अगले हिच्छाण उसको बहुत गंदा रकाज को रहता है बस मैं चला जाओंगा फिर अगले हिच्छाण उसको अपने पंग खलका उडाता और उसे उड़ते अच्छा वनना करता है फिर वह जो है अपनी आवाज में गागागा उला उनकी आवाज है वह यह सब करता है और वहीं पर अपना उड़ता है फिर वहां उसके जो फैबली मेंबर्स रहते हैं भाई वहन पापा ममी यह सब भी उसको देखर बहुत जाला खुशी होते हैं और उसको इंसारफल कहने ल सब्सक्राइब और यहां पर सामुद्र में इसके पैरेंट्स आकर एक ग्रीन सी में के बैट जाते हैं तो इसको भी बुलाते हैं कि आज आ तुम दूर आते हैं इसको लगता है कि यह जूब रहा है लकिन इसके फैमिल मंबर्स बहुत जाला खुस ही रहते हैं वह जो है इसको उसको खाता है और बहुत जाला खुस होता है इस तरह से चेप्र कंप्टेट होता है इस्टर के नाव रखने इसकी पहली पुरान से रहां इसके व्यक्तित के अधार पर रखेंगा कि इतना ज़्यादा डरता था फिर भी उसने इतना अच्छा उड़ान के प्रैक्रिस की इस जापर के हम इस फर्स प्लाइट रखा गया है यानि उसकी पहली उड़ान को इतना डरने की वागजुद अपने पहली उड़ान भरा उसमें सफ़र दा इस तरह से यह चापर कमप्ल झाले